तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप samsung galaxy के यूज़र हैं या बोल सकते हैं आप samsung मोबाइल अगर आप यूज़ करते हैं तो आगे आपको मैं पांच टिप या बोल सकते हैं पांच आपको जो हिडन फीचर बताने वाले हूं जो samsung के मोबाइल में प्री इंस्टॉल होते हैं और ये बेसिक फंक्शंस होते हैं। ये बहुत सारे लोगों को पता तो होंगे, हो सकता है बहुत सारे लोगों को ये पता भी नहीं हो, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जिससे आप अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो आपका जो टास्क है या बोल सकते हैं आपका जो वर्क है बहुत ईजिली आप वहाँ पर कर सकते हैं और बहुत ही काम के ये फीचर्स हैं। ये फीचर्स आपको कहाँ मिलेंगे, कैसे यूज़ करेंगे, तो आगे वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ, सबसे पहला जो यहाँ पर टिप बताने वाला हूँ वो है कॉल को लेकर। दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, जब भी अगर आप किसी को कॉल करना होता है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होता है और यहाँ पर कॉल पर क्लिक करेंगे तब जाके कॉल कनेक्ट होता है। बट आपको samsung के मोबाइल में एक प्री इंस्टॉल फीचर मिलता है, जैसे ही आप यहाँ पर राइट स्वाइप करेंगे तो ये कॉल का ऑप्शन आ जाएगा। ऐसे ही अगर आप यहाँ लेफ्ट स्वाइप करेंगे तो यहाँ मैसेज का ऑप्शन आएगा। कैसे अगर आपको राइट कॉल करना है तो यहाँ राइट पर क्लिक कर देंगे और कॉल वहाँ पर हो जाएगा। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, अगर आप किसी को कॉल करते हैं तो आपको नीचे नंबर भी फ्लैश होता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका नंबर नीचे नहीं दिखना चाहिए किसी भी कॉन्टैक्ट का, अगर आपके पास फ़ोन आ रहा है या जा रहा है तो वहाँ पर नंबर फ्लैश नहीं होना चाहिए, सिर्फ नॉर्मल आपका नाम आना चाहिए कि जिस कॉन्टैक्ट का कॉल ये आ रहा है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है थ्री डॉट्स पे, यहाँ जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर जाना है अदर कॉल सेटिंग पे और यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है show contact number in calls, आपको यहाँ पर हटा देता है, यहाँ पर आपको हटा देना है। अब क्या हुआ, आप जब भी आप किसी को कॉल लगाएंगे तो वहाँ पर आपका नंबर नहीं दिखने वाला, आपको दिख रहा होगा नंबर फ्लैश नहीं हो रहा, सिंपली नाम आएगा। अगर आप कोई अननोन नंबर से कॉल आएगा तो आपको नाम नंबर ज़रूर दिखेगा, बाकी अगर आप कोई किसी को कॉन्टैक्ट से सेव से कोई नंबर आएगा तो वहाँ पर आपको नाम नहीं दिखने वाला, जो कि बहुत ही कमाल का ये फीचर दिया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो सेकंड बताने वाला हूँ वो है कॉल को ही लेके। दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, कभी हम कोई वीडियोस देख रहे हैं या कोई गेम खेल रहे हैं या कुछ भी हम कर रहे हैं, बट हमें कोई कॉल आता है और एकदम से पूरी स्क्रीन पे आ जाता है। हम नहीं चाहते कि कोई भी कॉल हमारे पास पूरी स्क्रीन पे आए, तो आप वहाँ पर एक ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं, जिससे होगा कि जब भी आपको कोई कॉल आएगा तो प्रॉपर एक छोटी सी स्क्रीन में आ जाएगा, जिससे भी आपका कोई भी वर्किंग है वहाँ पर कोई डिस्टर्ब नहीं होगा। तो उसके लिए भी आपको करना क्या है, यहाँ कॉल पर जाना है या थ्री डॉट्स पर जाना है, यहाँ सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर call display by using apps, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। बाय डिफ़ॉल्ट ये फुल स्क्रीन पे होगा और यहाँ पर पॉपअप है और यहाँ पर सबसे मेन होता है पिनी पॉपअप। अगर आप इस पर क्लिक कर देंगे तो जब भी आपके पास कोई कॉल आएगा, आप कोई दूसरी ऐप यूज़ कर रहे होंगे तो आपको सिर्फ छोटी सी नोटिफिकेशन आएगी, जैसा कि वहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा, सेम ऐसी ही नोटिफिकेशन आएगी। आपको यहाँ पर इसको क्लिक करके एक्टिवेट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड बताने वाला हूँ वो भी बहुत कमाल का है। यहाँ पर दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल को लॉक करते हैं, लॉक करने के बाद जब भी अनलॉक करेंगे तो अगर आपने पिन लगा के रखा है तो पिन लगाने के बाद जब भी अगर आप अपना पिन डालते हैं अपना पिन डालते हैं तब वो ऑटोमेटिक ओके नहीं होता, आपको यहाँ पर बार बार ओके पे क्लिक करना रहता है तब जाके ये ओके होता है। बट अगर आप चाहते हैं कि बिना ओके करे आपका लॉक अनलॉक हो जाए आपका फ़ोन, तो आपको यहाँ जाना है मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर लॉक स्क्रीन पे। लॉक स्क्रीन पे जाने के बाद आपको जाना है स्क्रीन लॉक पे और अपना जो भी आपका पिन डाला हुआ वो डाल देना है एंड दोबारा आपको पिन क्रिएट में डालना है। यहाँ पर जैसे ही आप अपना पिन क्रिएट करेंगे, यहाँ पर नीचे आपको दिख रहा होगा कंफर्म पिन विदाउट टैपिंग, आपको उसको ओके कर देना है। और जैसे ही आप इसको ओके करेंगे, अब आप देखेंगे अब मेरा मोबाइल अब यहाँ पर कंफर्म हो गया है और अब मैं अपने मोबाइल को यहाँ से लॉक करता हूँ। लॉक करने के बाद मैं अनलॉक कर रहा हूँ। आप देखेंगे मैंने खाली यहाँ पर पिन ही डाला है और वो अनलॉक हो चुका है, उसमें पैटर्न वाला ऑप्शन नहीं आया है। तो ये भी बहुत ही कमाल का यहाँ पर फीचर दिया गया। नेक्स्ट बताने वाला हूँ, ये बोल सकते हैं दोस्तों फोर्थ बताने वाला हूँ, वो भी लॉक से रिलेटेड है और वो फेस अनलॉक से रिलेटेड है। दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल में फेस अनलॉक यूज़ करते हैं तो आपने देखा होगा जब भी आप अपने मोबाइल को फेस अनलॉक यूज़ करते हैं तो वापस आपका जो स्क्रीन है स्वाइप पे रहती है, जब तक आपको स्वाइप अप नहीं करेंगे जब तक वो वापस अनलॉक नहीं होता। कैसे, लाइक मैंने यहाँ पर आप देखेंगे मैंने अनलॉक लॉक कर लिया है और ये यहाँ पर अनलॉक हो गया है। और जब तक मैं यहाँ पर यूँ स्वाइप अप नहीं करूँगा जब तक मेरा मोबाइल अनलॉक नहीं होने वाला। आपके साथ भी ऐसा ही होता है, अगर आप नहीं चाहते डायरेक्टली अनलॉक होने के बाद सीधा आपकी होम स्क्रीन पे आ जाए तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जाना है बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी पे। बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी पे जाने के बाद आपको जाना है फेस रिकग्नाइजेशन पे। यहाँ पर अपना पैटर्न या पिन जो भी आपने लगा के रखा है वो डालना है और यहाँ पर आपको कर देना है, यहाँ पर आपको करना क्या है, स्टे ऑन लॉक स्क्रीन वाला अंटिल वाइप दिख रहा है, आपको इसको हटा देना है। इसको अनटिक कर देंगे और आप देखेंगे अब मैं यहाँ पर अनलॉक करता हूँ और आप देखेंगे पूरी स्क्रीन वहाँ पर अनलॉक हो जाएगी। तो ये भी बहुत ही कमाल का यहाँ पर फीचर दिया गया है जो कि प्री इंस्टॉल रहता है, आपको बस इसको अनेबल और डिसेबल करना रहता है। उसके बाद दोस्तों लास्ट जो बताने वाला हूँ वो भी बहुत शानदार है। दोस्तों यहाँ पर अगर आपको अपने मोबाइल को लॉक करना है तो सिंपली आप यहाँ डबल टैप करेंगे और आपकी स्क्रीन लॉक हो जाएगी। और अगर आपको वापस उसको ऑन करना है तो आप डबल टैप करेंगे तो स्क्रीन ऑन भी हो जाएगी। तो आप इसको भी ऑन कर सकते हैं। इसको ऑन करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद आपको नीचे जाना है एडवांस फीचर पे। एडवांस फीचर पे जाने के बाद आपको यहाँ पर करना है, एडवांस फीचर पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ मोशन एंड गैजेट्स पे। यहाँ जाने के बाद आपको double tap to turn on screen और double tap to turn off screen दोनों को ऑन कर लेना है। उसके बाद जब भी आप अगर आप होम स्क्रीन पे होंगे और डबल टैप करेंगे तो आपका मोबाइल लॉक हो जाएगा और लॉक पे अगर आप डबल टैप करेंगे तो उसकी स्क्रीन ऑन हो जाएगी, जो भी बहुत ही कमाल का ये फीचर दिया गया है। दोस्तों ये जो मैंने टिप्स बताए थोड़े बेसिक्स से बताए, कुछ लोगों को ये पता ही नहीं होंगे तो ये मैंने बताया। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे ज़रूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।